एक छोटा मगर खतरनाक राक्षस एफिल टावर के ऊपर खड़ा है। तो यहाँ हमारा राक्षस खड़ा है। ये ऊंचाई 324 मीटर है। This is our height. और वहाँ ऊपर से वो पेरिस शहर को बर्बाद करने की धमकी दे रहा है। एक राक्षस विरोधी दस्ते का पुलिस वाला ज़मीन पर खड़ा है। वो एफिल टावर से चौवन मीटर की दूरी पर खड़ा है। हम कह सकते हैं कि ये दूरी एफिल टावर के आधार के मध्य से मापी गई है। पुलिस वाला अपनी बंदूक का निशाना उस राक्षस पर साधता है। पुलिस वाले को किस कोण पर अपनी बंदूक को रखकर निशाना साधना चाहिए? अगर ज़रूरत पड़े तो अपने उत्तर को दशमलव के दो स्थानों तक सन्निकट यानी राउंड ऑफ़ करें। अब अगर यहाँ हम एक समकोण त्रिभुज बनाते हैं तो इस समकोण त्रिभुज यानी राइट ट्रायंगल की ऊंचाई होगी 324 मीटर और ये आधार हो जाएगा चौवन मीटर और ये हो जाएगा एक समकोण, क्योंकि ये समकोण त्रिभुज है। वास्तव में देखा जाए तो हमें इस कोण का माप ज्ञात करने के लिए कहा गया है। इसे मान लेते हैं थीटा। तो यहाँ हमें कुछ जानकारी दी हुई है। हमें इस कोण के सम्मुख भुजा यानी ऑपोजिट साइड दी हुई है और हमें यहाँ इस कोण के आसन्न भुजा यानी एडजेसेंट साइड भी दी गई है। कौन सा त्रिकोणमितीय फलन सम्मुख और आसन्न भुजा से संबंध रखता है? ये स्मरण करने के लिए हम सो का टोआ लिखते हैं। ये परिभाषा से ही बने हैं। साइन होता है सम्मुख भुजा बटा कर्ण, कोसाइन होता है आसन्न भुजा बटा कर्ण और टेंजेंट होता है सम्मुख भुजा बटा आसन्न भुजा। तो हम कह सकते हैं कि थीटा का टेंजेंट बराबर होगा ऑपोजिट साइड 324 बटा एडजेसेंट साइड चौवन। अब आप सोच रहे होंगे कि यह कौन सा कोण है जिसका टेंजेंट बराबर होगा 324 बटा चौवन के। चलिए इसके लिए हम कैलकुलेटर का प्रयोग करते हैं। जब हम कैलकुलेटर का प्रयोग करेंगे तो वहाँ टेंजेंट के प्रतिलोम फलन को लेंगे। हम इसे फिर से लिखते हैं। हम टेंजेंट का प्रतिलोम यानी इनवर्स टेंजेंट, ये टेंजेंट के प्रतिलोम को दर्शाने का एक तरीका है। तो टेंजेंट थीटा का टेंजेंट प्रतिलोम बराबर होगा 324 बटा चौवन के टेंजेंट प्रतिलोम के। आप काफी ज्यादा परेशान होंगे कि ये क्या हो रहा है। ये हमें उस कोण का माप देगा जिसका टेंजेंट लेने पर हमें 324 बटा चौवन मिलेगा। यहाँ पर इस पक्ष में हमें वो कोण मिलेगा जिसका टेंजेंट लेने पर हमें टेंजेंट थीटा मिलेगा। अब ये बाएँ पक्ष में केवल थीटा बचेगा। जब हम टेंजेंट का इनवर्स टेंजेंट लेते हैं तो ये रद्द हो जाएँगे और ये बराबर होगा इनवर्स टेंजेंट 324 बटा चौवन के। एक बार फिर दोहराता हूँ, यहाँ हमें दिया गया है कि थीटा का टेंजेंट बराबर है तीन सौ चौबीस बटा चौवन के, और यहाँ हमें हल करने पर वही कोण थीटा प्राप्त होगा जो ऊपर वाले समीकरण को संतुष्ट करेगा। चलिए अब कैलकुलेटर निकाल लेते हैं। हम मान लेते हैं कि हमें हमारा उत्तर अंश यानी डिग्रीज में चाहिए। मैं ये सुनिश्चित कर लेता हूँ कि मेरे कैलकुलेटर में कोण का उत्तर अंश में ही मिले। मैं यहाँ इस तीसरे वाले पर जाकर रेडियन की जगह इसे डिग्रीज यानी अंश कर दूँगा। अब बाहर आते हैं इससे। अब मैं ये शिफ्ट दबाकर फिर टेंजेंट दबाता हूँ, इससे ये इनवर्स टेंजेंट में आ जाएगा। तीन सौ चौबीस बटा चौवन का इनवर्स टेंजेंट बराबर होगा अस्सी दशमलव पांच। हमें दशमलव के दो स्थान तक सन्निकट करने को कहा गया है। यह होगा अस्सी दशमलव पांच चार अंश। तो थीटा बराबर होगा अस्सी दशमलव पांच चार अंश यानी डिग्रीज के बराबर। पुलिस वाले को इतने कोण पर बंदूक रखकर निशाना साधना चाहिए जिससे वो राक्षस मर जाएगा।